नमस्कार दोस्तों, मैं हूं चांदनी और आप देख रहे हैं next9 भोजपुरिया। और जैसा कि आप जानते ही हैं कि इन दिनों भोजपुरी इंडस्ट्री में एक के बाद एक बड़ी खबरें देखने को मिलती है, जहां bhojpuri film industry में ढेर सारी फिल्में बन रही हैं, तरह तरह के गाने आ रहे हैं, तो वहीं कई सारे नए एक्टर और एक्ट्रेसेस की एंट्री भी हो रही है। और साथ ही साथ भोजपुरी इंडस्ट्री के अलावा अगर बिहार और पूर्वांचल की बात करें तो वहां पर राजनीति में भी ढेरों बातें आ रही हैं, तो बिहार की जनता के लिए भी काफी कुछ किया जा रहा है सरकार की तरफ से। तो कई जगह कई ऐसी संस्थाएं भी खोली जा रही हैं जिससे लोगों को थोड़ी सी सुविधा मिले, थोड़ा सा एक जीवन जीने का तरीका थोड़ा आसान हो। और वही तमाम खबरें हम आपको इस खास टॉप न्यूज में बताते हैं, जिसमें आपको राजनीति से जुड़ी, बिहार से जुड़ी, पूर्वांचल से जुड़ी और भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी तमाम खबरें सुनने को और देखने को मिलती हैं। बता दें आपको कि इन दिनों बिहार उन राज्यों में से एक बन चुका है जो कि अपने आप में एक अपनी खास पहचान रखता है। और साथ ही फैंस को जहां भोजपुरिया एक्टर एक्ट्रेस पसंद आते हैं, तो वहीं कई सारे लोग ऐसे भी होते हैं जो बिहार से नहीं है, पूर्वांचल से नहीं है, लेकिन भोजपुरी फिल्मों और गानों के वो खासा फैन होते हैं। लेकिन अगर बात करें भोजपुरिया दर्शकों की, तो भोजपुरिया दर्शकों के लिए उनके सुपरस्टार्स उनके किसी बड़े चेहरे से कम नहीं है। और साथ ही साथ आपको बताते चले कि बिहार में इन दिनों राजनीति को लेकर भी ढेरों खबरें आती हैं, तो वहीं जनता के कन्वीनियंस के लिए, जनता की सुविधा के लिए भी ढेर सारे काम किए जा रहे हैं, तरह तरह की योजनाएं चलाई जा रही हैं, स्कीम लाए जा रहे हैं, जिससे उन लोगों का जीवन स्तर थोड़ा ऊंचा बन सके। और ऐसी ही तमाम खबरें हम आपको इस खास न्यूज में दिखाते हैं। और इस खास प्रोग्राम के जरिए हमारा मकसद होता है कि आप तक वो सारी खबरें पहुंचाएं जो इन दिनों बिहार से जुड़ी और भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी हुई होती है। तो चलिए नजर डालते हैं उन सभी खबरों पर जो कि इन दिनों बिहार और bhojpuri film industry से जुड़ी हुई है।
इन दिनों भोजपुरी की खूबसूरत एक्ट्रेस akshara singh अपनी आने वाली फिल्म लव मैरिज को लेकर काफी चर्चे में है, जिसकी शूटिंग हाल ही में पूरी की गई है। तो वहीं हाल ही में akshara singh ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक फोटो शेयर की है, जिसमें वो लाल सूट और व्हाइट प्लाजो पहने हुए नजर आ रही हैं। बता दें कि इन दिनों akshara singh अपनी फिल्म को लेकर काफी चर्चे में है, तो वहीं इन दिनों वो अपने परिवार वालों के साथ और अपने दोस्तों के साथ काफी टाइम भी स्पेंड करती हुई नजर आती हैं। लेकिन अगर बात करें akshara singh के लुक की, तो जहां फिल्मों में उनका खूबसूरत अंदाज देखने को मिलता है, तो वहीं वो रियल लाइफ में भी काफी खूबसूरत लगती है और साथ ही बिना मेकअप के भी उनके चेहरे का निखार देखते ही बनता है। लेकिन आपको akshara singh की ये खास फोटो कैसी लगी, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें।
नेक्स्ट 9 भोजपुरिया से चांदनी की रिपोर्ट।
भोजपुरी फिल्मों के सुपरस्टार खेसारी लाल ने हाल ही में रांची में अपनी फिल्म कूली नंबर 1 की शूटिंग पूरी की है। रांची के बाद खेसारी लाल बिहार पहुंचे अपने भाई की शादी और कुछ शो करने। अब खेसारी लाल विदेशों में भी जाने वाले हैं अपने स्टेज शो के मकसद से। उसके बाद उनकी अगली फिल्म की शूटिंग शुरू होगी, जिसकी खबर अभी से मिलने लगी है। खबर है कि फिल्म मेकर योगेश राज मिश्रा ने बबुआ बवाली की फिल्म पर कहानी का काम कर लिया है पूरा, जो जल्द ही हो सकती है रिलीज। जी हाँ, बबुआ बवाली की कहानी पर काम चल रहा था जो हो चुका है पूरा। अब जल्द ही इस फिल्म की शूटिंग भी शुरू होगी। आप लोग तो जानते ही हैं पहले से कि इस फिल्म में खेसारी के साथ अक्षरा को साइन किया गया था। अब ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि खेसारी लाल और अक्षरा अपनी इस फिल्म में कितना धमाल मचा पाते हैं। जाते जाते बता दें कि दोनों फिल्म को करने को लेकर काफ़ी उत्साहित हैं। akshara singh ने भी बिना समय लिए इस फिल्म को करने के लिए हाँ कर दिया था, तो वहीं खेसारी लाल ने थोड़ा सा समय लिया, उसके बाद उन्होंने योगेश राज की फिल्म देखकर इस फिल्म को हाँ कर दिया है। अब ऐसे में देखना दिलचस्प होने वाला है कि इतने सालों के बाद दोनों की फिल्म की शूटिंग के सीन्स लोगों को कितने पसंद आते हैं। जाते जाते बता दें कि pawan singh के साथ akshara singh की जोड़ी तो सुपरहिट साबित हो ही चुकी है, लेकिन एक लंबे समय के बाद पवन से अलग खेसारी के साथ अक्षरा नजर आएंगी, जिससे दर्शकों की उम्मीदें और ज़्यादा बढ़ गई हैं। Next9news bhojpuriya से ममता की रिपोर्ट।
हाल ही में एक खास खबर सामने आई है। दरअसल कुछ महीनों पहले जहां भारत में नोटबंदी के बाद लोगों को काफ़ी ज़्यादा परेशानी हुई थी, तो उसके बाद से नई करेंसी जारी की गई थी, जिसमें 200, 500 और 2000 के नए नोट निकाले गए थे। वही खबर आ रही है कि इन सभी नोटों को नेपाल में गैर कानूनी घोषित कर दिया गया है, जिसकी वजह से बिहार के लोगों को खासा दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। और नेपाल के इस फैसले के बाद बिहार के कुछ सीमावर्ती इलाके सकते में हैं। बता दें कि कहा जा रहा है कि बिहार के कुछ जिले नेपाल से सीधे तौर पर व्यापार करते हैं और ऐसे में बिहार के कई जिलों को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। बता दें, खबरें आ रही हैं कि नेपाल में 100 रुपये तक की ही भारतीय करेंसी मान्य होगी। अब ऐसे में देखना काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प होगा कि ऐसे में बिहार सरकार और नेपाल सरकार लोगों को सुविधा देने के लिए क्या रास्ता निकालती है। नेक्स्ट 9 भोजपुरिया से चांदनी की रिपोर्ट।
इन दिनों भोजपुरी के आन बान और शान कहे जाने वाले एक्टर pawan singh अपने फिल्म क्रैक फाइटर की शूटिंग में बिजी हैं और हाल ही में उनकी फिल्म के सेट से एक वीडियो सामने आई है, जिसमें वो अपने मेकअप मैन मोनू का जन्मदिन खुशी से मनाते हुए नजर आ रहे हैं। बता दें कि इस दौरान pawan singh ने मोनू जी को गले लगाकर और केक खिलाकर जन्मदिन की बधाई दी। वहीं बता दें कि इन दिनों उनकी फिल्म की शूटिंग जोरों पर है और इसी के साथ इन दिनों pawan singh का जबरदस्त अवतार फिल्म के सेट पर भी देखने को मिलता है।
वहीं अगर बात करें उनकी फिल्मों की तो बता दें कि पवन की फिल्म के सेट पर कुछ दिनों पहले उनकी एक नन्ही फैन पहुंची थी जो कि दिव्यांग थी और पवन ने उन्हें व्हीलचेयर गिफ्ट की और साथ ही ढेर सारा प्यार भी दिया। तो वहीं कुछ दिनों पहले उनके फैंस का जमावड़ा भी उनकी फिल्म के सेट पर देखने को मिला था। नेक्स्ट 9 भोजपुरिया से चांदनी की रिपोर्ट।
इन दिनों बिहार के आरजेडी प्रमुख लालू यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप फिलहाल पत्नी और परिवार से दूर रह रहे हैं और हाल ही में उनका एक ट्वीट सामने आया है। बता दें कि इस ट्वीट में उन्होंने लिखा है, हिम्मत, जुनून, हौसला आज भी वही है। वहीं आगे लिखते हैं कि मैंने जीने का तरीका बदला है, तेवर नहीं। और तेज के इस ट्वीट से तो साफ है कि उनमें हिम्मत, जुनून और हौसला आज भी है और कहीं ना कहीं उन्होंने अपने परिवार को और कहीं ना कहीं अपने विरोधियों को एक ज़बरदस्त पलटवार दिया है। तो वहीं इन दिनों तेजस्वी भले ही अपने परिवार से दूर रह रहे हों, लेकिन उनकी नज़र आज भी हर मुद्दे पर बड़ी पैने तरीके से बनी रहती है और हर बात पर तेजस्वी ट्वीट करना या फिर सोशल मीडिया पर लिखना नहीं भूलते। नेक्स्ट 9 भोजपुरिया से चांदनी की रिपोर्ट।
बिहार झारखंड में रिलीज होने वाली हालिया भोजपुरी फिल्म दबंग सरकार को बिहार से बहुत अच्छा रिस्पांस मिला है। मुंबई में भी इस फिल्म की अच्छी खासी कमाई हुई है, लेकिन हर जगह फिल्म एक साथ रिलीज नहीं हो पाई, जिस कारण उत्तर प्रदेश और दिल्ली में रहने वाले खेसारी के फैंस थोड़े निराश थे। लेकिन अब उन लोगों को निराश होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि 28 दिसंबर को रिलीज़ होने जा रही है योगेश राज मिश्रा द्वारा निर्मित फिल्म दबंग सरकार। बिहार, झारखंड, मुंबई, गुजरात के बाद अब सीधे रिलीज होगी उत्तर प्रदेश और दिल्ली में। जी हां, बता दें कि फिल्म दबंग सरकार के निर्माता दीपक कुमार और राहुल वोहरा हैं। फिल्म में खेसारी लाल के अपोजिट लीड रोल में न्यू कमर akanksha awasthi नजर आ रही हैं, जबकि काजल राघवानी फिल्म के दो गानों में गेस्ट अपीयरेंस के तौर पर नजर आएंगी। फिल्म के प्रोड्यूसर दिनेश तिवारी और प्रचारक संजय भूषण पटियाला हैं। ये फिल्म काफ़ी पहले से ही चर्चाओं में थी, जिस समय से शूटिंग में हुई थी। यही कारण था कि इस फिल्म के पहले शो में ही बहुत सारे लोगों ने फिल्म को ज़बरदस्त प्यार दिया। तो अगर आप लोगों ने नहीं देखी है अभी तक ये फिल्म, तो चिंता लेने वाली कोई बात नहीं है, क्योंकि आने वाले दिनों में आप इस फिल्म को अपने नज़दीकी सिनेमाघर में हर जगह देख पाएंगे। Next9news bhojpuri से ममता की रिपोर्ट। भोजपुरी फिल्मों के सुपरस्टार pawan singh जब भी कैमरे के सामने आते हैं, एक अलग अवतार में सामने आते हैं। हर सीन के हिसाब से उनका लुक बदलते जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं, pawan singh के सीन के हिसाब से तैयार करने वाले हैं उनके एक मेकअप मैन, जिनका नाम है मुकेश, जिनको प्यार से मोनू भैया कहकर बुलाते हैं। जानकारी के लिए बता दें कि संचिता भी इस फिल्म के सेट पर देखी जाती हैं, जिनका मेकअप मोनू भैया ही करते हैं। pawan singh ने बीते दिन पहले अपने मोनू भैया का जन्मदिन क्रैक फाइटर फिल्म के सेट पर बड़े धूमधाम से सेलिब्रेट किया और उनके लिए एक गाना भी गाया। जाते जाते बता दें कि pawan singh की फिल्म संचिता बनर्जी के साथ ये पहली फिल्म है, लेकिन दोनों एक साथ काम करके काफ़ी खुश दिखाई देते हैं। फिलहाल रांची में बहुत धूमधाम से इस फिल्म की शूटिंग हो रही है। उम्मीद है जल्द ही बनकर तैयार होगी। Next9 news Bhojpuriya से ममता की रिपोर्ट।
तो दोस्तों, आप लोगों ने देखा कि ये सारी जो तमाम खबरें हैं इन दिनों बिहारी दर्शक या फिर पूर्वांचल के लोगों या फिर भोजपुरिया दर्शकों को कहीं ना कहीं ये सारी खबरें पता चल रही हैं और साथ ही साथ ये खबरें इन दिनों सुर्खियों में बनी हुई हैं, चाहे वो बिहार से जुड़ी हो, पूर्वांचल से जुड़ी हो या फिर भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी हुई हो। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए नेक्स्ट 9 भोजपुरिया और साथ ही साथ हमारे चैनल नेक्स्ट 9 भोजपुरिया को सब्सक्राइब करना ना भूलें।